दोस्तों, घर की कंस्ट्रक्शन करवाने से पहले ये वीडियो ज़रूर देखना। अगर सिविल इंजीनियर हो आप ये वीडियो देख लीजिए, क्योंकि अगर मैं बात करूं, सबसे पहले हम बात करेंगे कि 9 इंच की दीवार या 4 इंच की दीवार हमें कहाँ देनी चाहिए और क्या-क्या चीज़ें ध्यान रखनी होती है 9 इंच की दीवार देने के टाइम और 4 इंच की दीवार देने के टाइम। काफ़ी लोगों के दिमाग में ये क्वेश्चन आता है, ये क्लियर हो गया आपको। एक टॉपिक और हम इसमें क्लियर करेंगे कि अगर हमें कॉलम नहीं देनी है घर की कंस्ट्रक्शन में, बिना कॉलम के हम सेकंड स्टोरी या दूसरी मंजिल जो होती है वो कंस्ट्रक्ट कर सकते हैं कि नहीं कर सकते हैं। अगर हमें कंस्ट्रक्शन करनी है दूसरी मंजिल बिना कॉलम के, क्योंकि कॉलम प्रोवाइड करने में काफ़ी ज़्यादा खर्चा आ जाता है और जो लोड बेयरिंग स्ट्रक्चर होते हैं उधर हमें दूसरी स्टोरी बनानी है, लेकिन हमें नीचे वाला प्लान फॉलो नहीं करना है, तो उसमें क्या-क्या चीज़ें आपको ध्यान देनी है, सब चीज़ें इस वीडियो में हम बात करेंगे, तो कंप्लीट वीडियो देखनी है। लेकिन उससे पहले एक काम आपको कर लेना है, उससे पहले आपको काम करना है, वो नीचे लाल बटन जो सब्सक्राइब का दिख रहा है उसको क्लिक कर लेना है, क्योंकि यहाँ पे civil site visit पे आपको प्रैक्टिकल नॉलेज, घर बनाने के तरीके, सब चीज़ें मिलेंगी। बस आपको चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है और बेल आइकन दबा लेना है, क्योंकि डेली एक दो वीडियो मैं आपके लिए लाता हूँ, वो आपको तक सबसे पहले पहुंचेगी। सीखोगे, घर अच्छा बनाओगे, अगर सिविल इंजीनियर हो सीख के जॉब पाओगे या आगे बढ़ सकते हो, ग्रोथ मिलेगी। तो स्टार्ट करते हैं आज का टॉपिक। पहले हम करेंगे बिना कॉलम के दूसरी मंजिल बनाने का।
देखो, जो कंस्ट्रक्शन का काम करते हैं या जो घर बनाना चाह रहे हैं अपना, मेनली ये गांव में होता है, जो आज मैं बताऊंगा वो बहुत बेसिक चीज़ है। हैच बीम क्या होते हैं और फ्लैट बीम क्या आते हैं, क्यों हम इन्हें प्रोवाइड करते हैं, कैसे हम इन्हें प्रोवाइड करते हैं और क्या-क्या चीज़ें आपको ध्यान देनी है और आप कैसे इसको सस्ते वे से प्रोवाइड कर सकते हो। पहले मैं बात करूंगा, सबसे पहले हैच बीम होते क्या हैं। सामने आप देख रहे हो, जो ये सामने बीम आपको देख रहे हैं, मतलब एक स्टील बांधा हुआ है बीम के आकार में, ये हमारे होते हैं हैच बीम या फ्लैट बीम बोल लो इनको। इनकी कोई लटक नहीं होती है। एक इनको आप नाम दे दोगे कंसील्ड बीम भी बोल सकते हैं, लेकिन कंसील्ड बीम एक अलग चीज़ आ गई, ये आ गए हमारे हैच बीम और या फ्लैट बीम। इसको हम प्रोवाइड इसलिए करते हैं, क्या होता है जब हमारे पुराने घर थे जो लोड बेरिंग स्ट्रक्चर थे, जिनमें ना कोई कॉलम दिए थे ना बीम दिए थे, सिंपल फ्लैट स्लैब दी हुई थी, जैसे आप सामने देख रहे हो। उसमें क्या करते हैं, हमें नेक्स्ट स्टोरी बनानी है, अगली मंजिल उसमें तैयार करनी है, लेकिन उसमें ना तो नीचे कॉलम है ना तो बीम है, और आप चाहते हो कि ना हमें अभी कॉलम भी प्रोवाइड नहीं करने, क्योंकि दो स्टोरी तक आप लोड बेरिंग स्ट्रक्चर बना सकते हो, सिर्फ मतलब दीवारों पे अपना घर बना सकते हो। लेकिन उसमें भी आपको ध्यान देना है, उसमें आपको देने पड़ेंगे हैच बीम बोल रहे हो या फ्लैट बीम। देखो, जो नीचे वाली दीवारें होंगे उसके ऊपर तो हमारा जो प्लान बनेगा या नक्शा बनेगा घर का वो सेम तो नहीं बनेगा, लेकिन उसको लोड डिस्ट्रीब्यूट करने के लिए नीचे तो कुछ होना चाहिए। फ्लैट स्लैब है ना कॉलम है नीचे, तो उस पर कैसे हम ऊपर घर बना सकते हैं, ठीक है। वो एक क्वेश्चन है, मेरे को काफ़ी टाइम पूछा भी गया है, और ये एक अच्छा आइडिया है, एक अच्छा तरीका है जिससे लोड भी डिस्ट्रीब्यूट होता है हैच बीम प्रोवाइड करके। क्या करना है, जो आपका प्लान हो, जैसा प्लान है उस हिसाब से मार्किंग कर लो। पहले सामने आप देख रहे हो जैसे हम मार्किंग कर रहे हैं कि हमारे यहाँ यहाँ हमारा दीवार आएगी। हैच बीम वहीं दिया जाता है जहाँ जहाँ दीवार आनी हो, ज़्यादा देने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि जो आपने स्लैब डाली होगी उसमें स्टील होगा और नीचे दीवारें हैं ही हैं, नौ इंच की हैं, पाँच इंच की हैं, लेकिन दीवारें हैं, तो आपको वहाँ हैच बीम प्रोवाइड करना है जहाँ आपकी दीवार होगी। और हैच बीम की हाइट कितनी रहेगी, डेप्थ कितनी रहेगी उसकी, ज़्यादा कुछ ज़्यादा डेप्थ नहीं रहेगी उसकी, पाँच इंच से छः इंच उसकी डेप्थ रहती है। और उसकी विड्थ कितनी होती है, नौ इंच। जितने की आपकी दीवार होगी उतने का ही आपको हैच बीम उसमें प्रोवाइड करना है। करना एक तरीका ये है, पूरे मतलब जहाँ जहाँ आपका आएगा, मतलब जहाँ जहाँ दीवार आने वाली है, जैसे एक मार्किंग हो रही है, वहाँ वहाँ आपको हैच बीम पहले ड्रॉ कर लेना है। एक बार मार्किंग कर ली, उसका लेआउट कर लिया, उसके बाद जैसे मैंने बताया था पैसे कैसे बचाओगे इसमें, देखो क्या करो, जो ब्रिक वहाँ अवेलेबल होंगी, क्योंकि शटरिंग करने से कॉस्टली हो सकता है, ब्रिक लगा देनी है साइड साइड पे, जैसे जैसे आपका आएगा, ठीक है। जब ये हो जाए उसके बाद क्या करना है, थोड़ी हाकिंग कर लिया, मतलब थोड़ा जो सरफेस है उसको रफ मान लो, जैसे मैंने देख रहे हो आप सामने निशान मारे हुए हैं, ये क्या है, बॉन्ड के लिए। उसके बाद उसमें स्टील प्रोवाइड कर देना है। और इसमें जो आपको स्टील प्रोवाइड करना है, बारह एम एम का स्टील प्रोवाइड करो, कोई ज़्यादा ज़रूरत नहीं है। बॉटम में दो नग दे दो बारह के, टॉप में दो नग बारह का दे दो, और जो रिंग या स्टीरअप है उसका स्पेसिंग रखो कम से कम, मतलब छः इंच से ज़्यादा उसका स्पेसिंग मत रखो। ये हो गया एक बार। और ये ध्यान रखना, ये हमेशा कंटिन्यूस होने चाहिए, मतलब तोड़ तोड़ के मत करना। जहाँ अगर ज़रूरत नहीं है, आ रहा है, कंटिन्यूस कर दो, लेकिन तोड़ तोड़ के उसको नहीं करना होता है। जब एक बार ये हो गया, मतलब आपने स्टील वगैरह बांध दिया, उसके बाद इसमें थोड़ा नीरू से नीचे कर लो, उसके बाद आपको इसको कंक्रीट कर देना है। और जो कंक्रीट इसको यूज़ करना है वो मिनिमम एम थर्टी ग्रेड का कंक्रीट इसमें यूज़ करना ही करना है। मतलब आपके एक एम क्यूब के माल में आठ बोरी सीमेंट होना ही होना चाहिए, क्योंकि इसमें थोड़ी स्ट्रेंथ नीड है, क्योंकि सब लोड जो भी दीवारें इसके ऊपर बनेंगी सब इस पे आने वाली हैं। और सात दिन इसको क्यूरिंग करना है लगातार, आपको पानी इसमें आपको मारते रहना है कि एक बार स्ट्रेंथ पकड़े, और सात दिन के बाद ही इसके ऊपर आपको ब्रिक वर्क स्टार्ट करना है। ध्यान रखना, मतलब जैसे आपका पहले दिन खत्म हो, दूसरे दिन इस पे ब्रिक वर्क नहीं करना है। ये था प्रोसेस हैच बीम को प्रोवाइड करने का। हमेशा ध्यान देना, कभी भी बिना हैच बीम के ऊपर की स्टोरी नहीं बनाना। अगर कॉलम वगैरह है, बीम दिया है, फिर आप जो करना है जैसे प्रोसेस रहता है वैसे करते हैं। उसके बाद ऐसे दीवारें आएंगी, और जो हैच बीम की छः इंच होगा उसमें कैंकरा वैंकरा डाल के उसको प्रॉपर Flooring उसमें कर दी जाती है।
तो जो नौ इंच की दीवार होती है और जो चार इंच की दीवार होती है वो हमें कहाँ कहाँ प्रोवाइड करनी चाहिए, उसका मतलब क्या ध्यान देना है जब आप वो प्रोवाइड करो, मतलब वो दीवार आपको नौ इंच की दीवार कहाँ आनी चाहिए और चार इंच की दीवार, नौ इंच और चार इंच की दीवारें आपको कहाँ कहाँ देनी चाहिए और उसमें क्या क्या चीज़ें आपको ध्यान देनी है, ठीक है। देखो सबसे पहले क्या होता है, चीज़ समझने वाली है, एक लोड बेरिंग स्ट्रक्चर है जो हमारा और एक फ्रेम फ्रेम स्ट्रक्चर है।
लोड बेयरिंग हो गया हमारा कि जिसमें कोई कॉलम नहीं होगा, बीम नहीं होगा, सीधा स्लैब का लोड होगा जो सीधा दीवारों पे आएगा। उस टाइम पे उसमें आपको ध्यान देना है कि आपको 9 इंच की दीवारें दो, जितना पॉसिबल हो 9 इंच की दीवार करो। बाहर की जो दीवार रहती है, मेन दीवार फेरी फेरी की, मतलब चारों तरफ की दीवार, वो हमेशा आपको 9 इंच की देनी है। किसमें? लोड बेयरिंग में, जिसमें कोई कॉलम और बीम नहीं है, उसमें 9 इंच की दीवार देनी है। और अंदर की पॉसिबल हो तो 9 इंच की दो, मैं नहीं बोलता कि पार्टीशन 4 इंच की वॉल दो उसमें, क्योंकि अगर कॉलम नहीं है फ्यूचर में अगर आपको एक्सटेंशन करना पड़ा घर का ऊपर, तो अगर आपने 9 इंच की दीवार दी होगी तो आप बेझिझक ऊपर बना सकते हो अगली स्टोरी। तो हमेशा ध्यान देना है आपके जो लोड बेयरिंग होगा उसमें आपको 9 इंच की दीवारें रखनी है। अगर पार्टीशन रखना है तो उसमें रख दो, अगर बाथरूम है या पूजा रूम है या किचन की कोई एक आधी दीवार, बाकी बाहर वाली दीवारें और मेन अंदर की दीवारें सारी 9 इंच की दीवारें आपको रखनी ही रखनी है। ये एक पहला रूल है। अभी बात करूं मैं 4 इंच की दीवार की, तो 4 इंच की दीवार देखो फ्रेम स्ट्रक्चर है अगर आपका, जहाँ कॉलम बीम प्रोवाइड किया है वहाँ क्या है, दीवारों पे तो कोई लोड आने नहीं वाला है, तो वो वहाँ आप 4 इंच की दीवार प्रोवाइड कर सकते हो। लेकिन बाहर जो मैंने जैसे कहा फेरी फेरी बाहर वाली दीवारें जो है वो आप 9 इंच की रखो, थोड़ी सेफ्टी भी रहती है। और क्या है, अगर बाई चांस कोई सेटलमेंट हुआ कॉलम वगैरह का या बीम का, तो वो जो लोड होगा स्लैब का वो दीवारों पे आके सेफली डिस्ट्रीब्यूट हो सकते हैं। तो ये चीज़ आपको ध्यान देनी होती है। और ऐसे क्या गलती की जाती है कि जो हमारा फ्रेम स्ट्रक्चर होता है उसमें लोग क्या करते हैं, पूरी टोटल 9 इंच की दीवारें प्रोवाइड कर देते हैं, कोई फ़ायदा नहीं है उनका, पैसा वेस्ट है। 4 इंच की दीवार यूज़ करो। जहाँ बेसिकली क्या होता है, मतलब 17 से 18 फीट हो गया, वहाँ कॉलम के डिस्टेंस ज़्यादा हो गया, वहाँ प्रोवाइड कर दो दीवार, कोई दिक्कत नहीं है 9 इंच की, कि थोड़ा सेफ रहेगा स्ट्रक्चर। और यही चीज़ है। और एक चीज़ ध्यान रखना, जो 4 इंच की दीवार होगी आपकी, उसको पॉसिबल हो तो 7 फीट से ज़्यादा ऊंचा मत करो, मतलब छोटी होनी चाहिए। अगर आप करते हो तो सामने आप देख रहे हो हमारी जो 4 इंच की दीवार है उसके ऊपर एक लिंटल टाइप छोटा सा प्रोवाइड किया है, ये आपको प्रोवाइड करना ही करना है। जैसे आपका जैसे विंडो का सिल लेवल हो गया वहाँ प्रोवाइड कर दो, जहाँ लिंटल लेवल पे, मतलब आपको जो दीवार रहेगी उसकी इतनी स्ट्रेंथ नहीं होती जो 4 इंच की दीवार होगी, वो एक तो हॉरिजॉन्टली स्ट्रेस भी नहीं ले पाएगी और वर्टिकली लोड भी नहीं ले पाएगी। तो उसमें आपको एक बैंड प्रोवाइड कर देना है जो आपका 4 इंच का रखो या 3 इंच का, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन उसमें स्टील प्रोवाइड कर दो, दो आठ एम एम के बार रख दो सीधे। अगर आपने स्टील जैसे सामने आप देख रहे हो ऐसे प्रोवाइड नहीं करना है तो आप सीधा बैंड प्रोवाइड कर दो, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन आपको उसमें एक कंक्रीट का बैंड प्रोवाइड करना ही करना है। और जो आपकी 9 इंच की दीवार भी रही होगी उसमें भी आपको जो हमारा टाई बीम हो गया या लिंटल हो गया वो प्रोवाइड करना ही करना है, ये हमेशा ध्यान रखना आपने। दीवारों की स्ट्रेंथ तभी, अगर लोड बेयरिंग स्ट्रक्चर भी बना रहे हो, पहले की बात अलग है, अभी आपको जो ऊपर हमारे स्लैब बीम होते हैं वो हैच बीम जो अंदर फ्लैट बीम हो गए वो,
टाई बीम और प्लिंथ बीम, ये तीन लोड बेरिंग स्ट्रक्चर में भी आपको देने हैं। तो यही था आज का टॉपिक कि 9 इंच की दीवार कहाँ दे और 4 इंच की। तो आपको आई होप क्लियर हो गया होगा कि जो आपकी बाहर की दीवारें होंगी वो 9 इंच की रखो, पार्टीशन आप 4 इंच का दे सकते हो, लेकिन लोड बेरिंग में 9 इंच ही रखो। Thank you guys.